एक जगत एक लोग कविता का अभ्याश करेंगे एक जगत और एक ही संसार के हम निवाशी है प्रकुति के तत्व हम सब के लिए हैं तो चंद्र, शूरिय, भुमी, आश्मान, हवा, पानी आदी सारे प्रकुति के तत्व हैं और वो सब हम सब के लिए हैं हम सब को समानता से रहना है बिना बेट भाव के शबी के साथ प्रेम से रहना है सबी के साथ समानता का भाव लाना है आज मनुष्य की सोच अपनी दुनिया तक सीमित हो रही है आज हम अपनी दुनिया तक की ही बाते कर रहे हैं और अपनी दुनिया तक की ही सोच रखते हैं इस काव्यका बाव राष्ट्रवाद की संक्यरता से उपर उठकर विश्व बंदुत्व की भावना विक्षित करना है Friends, यह संसार बहुत बड़ा है संसार में बहुत से और बहुत सी जातिय के लोग साथ में इस दर्ती पर रहते है दर्ती सब की माता है इसलिए हम सब भाई-भाई है इस कविता में विश्व बंदुत्व की भावना प्रकट हुई है Friends, अब हम कविता का राख सीखेंगे एक जगत एक लोग सब का है एक मान एक जगत एक लोग सब का है एक मान एक चंद्र, एक सूर्य, एक भुमी आसमान एक तेज, एक हवा, एक ही पानी जीवन है सुख दुख की एक कहानी एक देह, एक रक्त, एक देह, एक रक्त एक अस्ति, एक प्राण, एक जगत एक लोग सब का है एक मान एक जगत एक लोग सब का है एक मान हर्ष बरे गाए हम राग सुहाने समता और ममता के गीत तराने गर-गर में गुंज रहा, गर-गर में गुंज रहा निस्तिन यह मदरगान, एक जगत एक लोग सब का है एक मान एक जगत एक लोग सब का है एक मान राष्ट्रों में एक्यायाही कर्म हमारा प्रगतीन आइमान वता दर्म हमारा हिल मिल के लहराए विस्व सांथी का निशान एक जगत एक लोग सब का है एक मान एक जगत एक लोग सब का है एक मान मित्रों आप लोगोंने कविता का राख सुना आप लोग इस कविता को गाने का प्रयाश करेंगी अब हम कविता का बावार्थ सिखेंगे एक जगत एक लोग सब का है एक मान एक जगत यानि विश्व दुनिया, लोक यानि संसार, मान यानि सम्मान आदर, यह एक मानव लोक है उसमें रहने वाले सभी लोग एक जैसे सम्मान के हकदार है एक चंद्र, एक सूर्य, एक भूमी आसमान एक ही चंद्रमा रात में अपनी चांदनी फैलाता है दिन में एक ही शुड्य सारे संसार को प्रकाशित करता है हम सब एक ही भूमी यानि धर्ती पर रहते हैं और एक ही आसमान यानि आकाश के नीचे रहते हैं एक तेज, एक हवा, एक ही पानी हमें मिलने वाले तेज यानि प्रकाश, हवा और पानी एक ही है जीवन है सुख दुख की एक कहानी सभी के जीवन में सुख और दुख एक जैसे ही है किसी का भी जीवन न केवल सुखी होता है और न केवल दुखी होता है सुख और दुख आते जाते रहते हैं एक देह, एक रक्त, देह यानि सरीर, रक्त यानि लहू, खून हमारा सरीर एक जैसा ही है रक्त यानि खून भी एक समान ही है सभी के सरीर में लाल रंग का खून ही बह रहा है एक अस्थी, एक प्राण, एक समान, अस्थी यानि हड़ी है सभी के सरीर में एक जैसी हड़्या है एक प्राण और प्राण भी एक शमान है एक जगत, एक लोग, या जगत, या विश्व एक है और संसार भी एक ही है हर्श बड़े गाएं हम राग सुहाने हर्ष यानी आनन, राग यानी गीत, सुहाने यानी सुन्दर, हम आनन्दित होकर सुन्दर राग यानी की सुन्दर गीत छेड़े, गाएं, सम्ता और मम्ता के गीत तरानी, शम्ता यानी समान्ता बड़ा बड़ी, मम्ता यानी प्रेम, तरानी यानी गीत, गाना, हम शमान्ता और परश पर प्रेम के गीत गाएं, गर गर में गूंज रहा, हर गर में यही गूंज रहा है, निश दिन यह मदूर गान निश दिन यानी दिन रात मदूर यानी मीठा गान यानी गीत रात दिन यही मीठा गीत हर गर में गुंज रहा है एक जगत एक लोक एक ही विश्व और एक ही संसार के हम सब निवाशी है यह मदूर गीत गर-गर में गूंज रहा है राष्ट्रों में एक्य यही कर्म हमारा राष्ट्र एक्य यानी एकता कर्म यानी कर्म सभी राष्ट्रों में एकता का भाव लाना ही हमारा कर्म होना चाहिए प्रगती न्याई मानवता धर्म हमारा हमारा धर्म क्या होना चाहिए तो सब की प्रगती हो सब को न्याई मिले और मानव धर्म की रक्षा हो यही हमारा धर्म होना चाहिए हिल मिल के लहराई हिल मिल यानि मिल जुलकर हमें लहराना है क्या विश्व सांती का निशान विश्व सांती यानि विश्व में सांती हो ऐसा निशान यानि जन्दा हम सब को मिल कर लहराना है एक जगत एक लोग हम सब एक ही विश्वा के एक ही संसान में रहने वाले निवाशी है तो राष्ट्र के अंदर एकता बनाये रखना भाय बंदुता लाना हमारा कर्म होना चाहिए फ्रेंट्स हमारे देश में ही नहीं मगर पुरे विश्वा में हमें एकता से काम करना चाहिए और विश्वा बंदुत्व की भावना को विक्षिट करना ही इस कविता का बावार्थ है फ्रेंड्स अगले वीडियो में नहीं कई के साथ फिर से मिलेंगे तब तक के लिए स्टे हॉम, स्टे सेफ, बाबाई